नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मारी यूट्यूब चैनल प्रिंस एजुकेशन पॉइंट पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके इंडियन निभी में आपके ट्रेंट्समेंट की वेकेंसी निकालीगी हैं जी हां दोस को स्टार्ट करते हूं से प्ले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा अगर आप इसी तरह की वीडियो पारना चाहें तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन बिटन प्रेस करीगा ताकि मैं जब भी वीडियो लेकिया हूं आपको तुरंद अपडेट मिले चले द संदोईरिट के गए आपक्यां आपको फ多lang फोट इतरी आपको फिल्प करना ठाल वोगा ठीक है अगर रहेंगा कई चयालेमन से बात सब्सक्राइब करें इसके application fees के बारे में भी कोई update नहीं है क्या फीस हो सकती है क्या नहीं यह आपको employment news के भी आया है फिलाल आपको जब official पर आएगा तब आपको पता चल जाएगा ठीक है आगे मैं बात करता हूं देखिए आपके age limit को लेके 18-25 साल आपके age limit यहां पर दिखाई गई है जो कि मै आपका done in related rate जो भी आपने field है आपका electricity and fitter mechanic diesel जो भी है आपका field होता है उसमें आपका idea complete होना चाहिए ठीक है वाई उसके साथ साथ में आपे और क्या होना चाहिए देख लीजिए का अगर यह नहीं है तब यह तो अगर पहली qualifications यह हो गई अगर यह नहीं है तब की बात करे हैं तो mechanic में आपके होनी चाहिए या फिर आपका equivalent कोई भी है with the two year regular science ठीक है in the appropriate technical branch of enemy यानि कि आपने कर कहीं भी जैसे कि आर्मी वाले Navy में या फिर Air Force में कहीं भी किया है तो आप इसमें आपना लगा सकते हैं ठीक बाई two year आपका regular आपका service होना चाहिए वो चीज़ें आप पोस्ट वाइस बात करते हैं जो कि आपका दो department में पोस्ट रहेंगी पहले आपका designated पोस्ट होंगी इसके बारे में अगर हम बात करें देखिए आपका electrical यानि कि फिटर में आपका होना चाहिए जो कि आपकी category वाइस यहां पर vacancy आप लोग यहां पर देख सकते हैं divided हैं ज आप इस वीडियो को complete वाच करीगा उसके बात देखिए आपके देखिए सेम यहां पर आपका इलेक्ट्र प्लाटर में आपकी देखिए पोस्ट दे रखें इस इसाब से 10 पोस्ट रहेंगी इंजिन फिटर की बात करें 163 पोस्ट हैं ठीक है सेम आपका उसी टाइप से दे इस स्विक्नेटिक पोस्ट के लिए ठीक है है घर्वारे में बात करें तो आपकी 11 चेंशी है और आestी में बात करें 5 हैं और इसी टाइप से आपकी डेट इबाइद है ठीक है 38 वेकेंसिई यहाँ पर आपकी दे रखी हैं आप लोग यहाँ पर खुद भी देख सकते हैं टोल आप नंबर पोस्ट की बात करें तो 500 1531 वेकेंसी यहां पर आप लोग रहने वाले हैं यानिकि 1531 पोस्ट रहेंगी अगर हम बात करते हैं इसके सेलेक्शन प्रोसीजर के बारे में तो सेलेक्शन प्रोसीजर में आपको बता देता हूं देखिए पहले आपको एनलाइन फिर्म एपलाई किये जाएगा देन आपको सौड लिष्ट के जाएगा ठीक है जैसी आप लोग सौड़े हो जाते हैं तो आपको एडमिट काड आएगा देन आपको देखिए आपको एक Cow repeat न को जोगा जो दोनों लेंगे जो आप लोग अपना एक्जाम दे सकते हैं ठीक है बाई अगर हम बात करें देखिए आपके कहां से कोश्टन पूछे जाएंगे वह भी मैं आपको पता देता हूं तो देखिए intelligence and reasoning से आपके 10 questions पूछे जाने वाले है numerical aptitude से भी 10 questions आएंगे साथ ही हम बात करते हैं आपके English से आपका 10 questions आएंगे general awareness से 20 questions आने वाले हैं total आपके 50 questions हो गए और 50 आपके देखिए related trade से आएंगे जो भी आपके trade होगी उस related trade से आपके 50 questions आएंगे total आपको देखिए 100 questions आपसे पूछे जाने वाले हैं जिसमें कि अगर हम इसके timing की बात करें तो आपको 90 minute का timing मिलने वाला है ठीक है आप लोग यहां पर देख लीजीगा साथ ही हम आगे बात करते हैं देखिएगा syllabus के बारे में detail में आप लोग देख सकते हैं यह आपका दे स्क्रेंशॉट ले लीजीगा साथ ही आगे हम बात करते हैं देखिए English Language के बारे में करा दूँगा या फिर आप टेलीग्राम चैनल पर जाएंगे सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा यहां पर देखिए मैंने नोटिफिकेशन अल्डेटी पहले से फॉर्वाड कर दिया जो जो कि एमप्लाउमें न्यूज में आया हुआ है ठीक है ऑफिशल नोटिफिक करेंगे जैसे इसको डाउनोड कर लेंगे जैसे मैंने इसको उपन किया जैसे हमारा यह उपन होगा आप लोग देख सकते हैं एमप्लाउमें न्यूज का आप सभी के सामने मिल जाएगा रिक्यूट्मेंट ऑफ सिविल इन जो कि आपके परस्टनल के रहे नहीं जो कि आप प्रेंटिस कर रहे हैं वही केंडियेटिस के लिए अविधन कर पाएंगे जो कि मैं आपको नीचे दिखा देता हूं आप लोग खुद भी देख सकते हैं ठीक है यहां पर पूरी तरह से खुद भी बता रखा है देख लीजीगा इस वाले कॉलम में आप लोग यहां पर देख सकते हैं ठीक हैं यहां पर किलिए तरीके से बता रखा है शुड है आप यहां पर क्या देखा कम्पलेट आजनि आपने कम्पलीट की की होई ओपरेंटिस ठीक है ना आट रेनिंग इन जो भी आपकी ट्रेट है उसमें आपका प्रेंटिस के लिए होना चाहिए त इसलिबस डिटेल मैंने आपको बता दिया कोई डाउट है देखी कमेंट बोक्स में पूछ लीजेगा और बागी डिटेल्स हैं जो कि मैं आपको देखिए बाद में बताऊंगा जैसे आपका इसका नोटिफिकेशन आएगा मैंने देखिए इसके बारे में आपको कम्पली वीडियो कैसी लेगी अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट बोक्स में पूछ लीजेगा वीडियो अच्छा लगा हो तो अपली चैलन को सब्सक्राइब करके पहला आइकन बटन फ्रेस करेगा ताकि मैं जब भी आगे कोई वीडियो लेक्या हूं आपको तुरंत अपड